एक tennis player का अपने brother-in-law की फियांसे के साथ ही affair हो जाता है एक twist की वज़े से बहुत सारी complication हो जाती है Hello friends, आज मैं आपको match point या एक Hollywood movie explain करने वाला हूँ अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो please like और comment जरूर कर दीजे बेना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie start होते ही हमारा main character जिसका नाम है Chris यह हमसे बात करता है वो कहता है इस world में lucky होना बहुत important है लोग जादा luck पर believe नहीं करते क्यों क्यों डरते है match के beach में एक point आता है जब ball net से ठक राता है उस वक एक तो आगे जा सकता है और आप जीच जाते हो या पीछे आ सकता है इस बात पर इन दोनों की bonding हुई और एक उपया देखने के लिए उसने Chris को invite कर लिया ये दोनों जब वहाँ पर पहुँझे तो Tom की पूरी family वहाँ थी उसकी mother father और उसकी एक sister sister का नाम है Chloe Chloe को Chris first time देखते हुए बहुत ही अच्छा लगा अगली दिन जब Tom और Chris phone पर बात करे थे तो Tom गहता है मेरी sister को तुम अच्छे लगे उसने वीकेंड पर तुम्हें parents से मिलने के लिए बुलाया हुआ है Chris भी फिर चला किया Tom और Chris tennis खेल रहे थे तो Chloe भी interested हो कि Chris उसे खेलना सिखाता है इन्होंने बहुत सारी बाते की और एक दुसरे को जानने लग गे दिखने के लिए बुलाया घर में Chris नोला को नोटिस करता है नोला उसे बहुत ही attractive लगी table tennis में नोला को कोई भी हरा नहीं रहा था Chris उसके साथ खेलता है उसे हरा देता है नोला भी उसके साथ flirt करने लगे कहती है तुम्हारा गेम बहुत ही aggressive है Chris कहता है क्या कभी तुम्हें किसे ने कहा है तुम्हारी leaves बहुत ही sensual है यही बाते जल रही थी तब यहाँ पर टॉम पहुचा टॉम नोला को Chris से introduce करवाता है कहता है कि मेरी फियांसे है नोला actual में एक struggling actress थी टॉम की मदर को नोला का प्रोफिशन अच्छा नहीं लगता पर टॉम नोला से बहुत प्यार करता है आज केल Chris के पास बहुत सारा टाइम होता है क्योंकि उसके बास ज़्यादा students नहीं Chloe कोई बात बहुत अच्छी लगती है पर वो Chris को help करना चाहती थी इसलिए अपने फादर से उसने बात की अगर उनके कमपनी में कोई position हो तो Chris ये ले सकता है फादर ने भी हागा तो Chloe इसके लिए बहुत excited थी Chris को ज़रा awkward लगा उसने गा मुझे business के बारे में कुछ भी पता नहीं मैं शायद सही से कर नहीं पाऊंगा Chloe कहती है सिर्फ तुम जा कर देखो स्लोली स्लोली सारा ओफिस तुम रन करोगे आज जात Chris और Chloe इन नोला और टॉम के साथ डिनर कर रहे थे Chris नोला के बारे में और भी जानना चाहता था उसके मूवीज के बारे में उसने उसे पूछा नोला कहती है मुझे सिर्फ एक ही कमर्शल मिला था उसके बाद उसे जादा चांस ने मिलता आज कल वो सोच रही है उसे एक्टिंग का करियर छोड़ देना चाहिए इसके बाद हम देखते है Chris ने Chloe के फादर की हागा जॉब ले लिया है एक दिन ये दुनों हैंग आउट कर रहे थे Chris ने Chloe को सौंस की सीडी दी इनका प्लान था कि इसे सुनेंगे घर पर ही डिनर करेंगे एक ब्यूटिफुल सी इविनिंग्स पेंट करने वाले थे Chloe कहती है आज राद नोला और टॉम ने हमें डिनर के लिए बुलाय हुआ था उसने उसे मना कर दिया है ये बात सुनकर Chris Chloe से कहता है हमारी नाइट कभी भी हो सकती है हमें उनके साथ डिनर के लिए जाना चाहिए अब उसका ओडिशन है और वो डर रही है Chris ने फिर उसे साहरा दिया जहां बार ओडिशन था वहाबर उसके साथ गया ये ओडिशन नोला का सही नहीं जाता उसे काम डाउन होने के लिए एक ड्रिंक की ज़रुएत थी तो दोनों ड्रिंक करने के लिए एक जगा पर आए इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि नोला के फादर बच्पन में उसे छोड़ कर चले गए थे उसे लाइफ में सक्सेस्फूल होना है इसलिए एक्टरेस बनना उसका ड्रीम था क्रिस नोला को उसके और टॉम के रिलेशनशिप के बारे में पुछता है नोला कहती है हम दोने एक पार्टी में मिले थे टॉम को में बहुत अच्छी लगी तो हमेशा मुझे गिव्ट भेशता था मुझे उसने बहुत सारा अटेंशन दिया तुरंद फिर प्रपोस कर दिया नोला फ्रस्टेटेट थी टॉम की मदर को नोला अच्छी नहीं लगती तो नोला को बहुत बुरा लगता है क्रिस ने गा कि शायद उसे मैं भी अच्छा नहीं लगता नोला गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं वो तो तुम्हारी और क्लोई की शादी हो इसके लिए रेडी हो रहे है एक्च्छल में क्लोई का एक बहुत ही घटया बॉर्फरेंट था उसके कंपेरिजन में तुम बहुत अच्छे हो बस अब इसके बाद कुछ गड़बर्ड मत करना क्रिस पूछता है कि कैसे है नोला ने कहा मेरे साथ अफेर करकर इसके बाद विकेंड के लिए इस सारे टॉम की फैमिली के साथ थे यही बर टॉम की मदर और नोला की बीच में जगड़ा हो जाता है नोला एक्ट्रेस है और इसी बात पर यह जगड़ा था इस जगड़े के बाद नोला बहुत ही जगड़ा डिस्टरब हो गई बाहर बारीश चल रही थी वैसे वो घर से बाहर निकल जाती है क्रिस ने सब देखा उसके पीछे वा आता है वो उसके पास आ गया नोला गहती है कि अच्छा एड़ा नहीं हम कुछ भी गलत कर सकते है इन्होंने फिर किस कर लिया यही पर इंटिमेट हो जाते है इस दिन के बाद नोला क्रिस को इग्नौर कर रही थी एक दिन बहले में क्रिस नोला से बात करता है नोला ने कहा हम दोनों किसी और के साथ इन्वार्ट है जो भी हुआ वो सिर्फ एक गलती थी इसके बाद क्रिस ने डारेक्ली क्लोई के साथ शादी कर ली एक ब्यूटिफुल सा घर देखने के लिए आये हुए थे क्रिस कहता है कि शायद हम इसे अफोर्ड नहीं कर सकते क्लोई कहती है मैरे फादर हमें हेल्प करेंगे इसके बाद थोड़े दिन गुजर गए क्रिस और टॉम जब टेनिस खेल रहे थे तब क्रिस को बता चला कि टॉम ने नोला को छोड़ दिया यह उसकी मदर की वज़े से था उसकी मदर चाहती है कि उसके एक दूर की कजन है उसके साथ ही उसके शादी हो क्रिस ने फिर नोला को कॉंटेक करने की कोशिश की पर उसे कही भी नहीं मिली आज कल क्रिस और क्लोई यह प्रेगनन होने की कोशिश कर रहे थे एक्चुल में Chloe को जल्दी से जल्दी प्रेगनन्ट होकर अपनी फैमिली स्टार्ट करनी थी Chris को यह सही नहीं लगता पर Chloe के लिए वो मान जाता है इसके बाद Tom और उसे एक कजन की शादी हुई एक दिन Chloe अपने फ्रेंड के साथ एक आर्ट गैलरी में आई हुई थी क्या हम मिल सकते हैं नोला ने कहा कि तुम्हारी शादी हो चुकी है यह सब बातों का पॉइंट क्या है तब यहाँ पर Chloe आ गई Chloe नोला से हो कैसी है इसके बारे में पूछती है पर उसे बात करना ज़रा उक्वर्ट था इसी वज़े से यहाँ से हो चली गई क्रिस नोला से कहता है प्लीज मुझे तुम्हारा नंबर बता तो नोला भी सोच रही थी पर उसने बता दिया इसके बाद एक दिन यह दोनों डारेक्ली इंटिमेट हो गए हमेशा क्रिस नोला के घर पर आता था नोला लगाया था यह जो स्टीट थी यह नोला के घर के पास ही है क्रिस फिर गहता है क्यों मैं नहीं था तुम्हें कुछ गलत फहमी होई पर उसका फ्रेंड बहुत ही फर्म था क्लोई इस बात को जादा सेरिसली लेती नहीं इस वज़े से क्रिस को कोई भी प्रॉलम नहीं अब तो नोला क्रिस वर बहुत ही चेट गई थी क्रिस कहता है मैं जल से जल बता दूंगा वो फिर तीन दिनों के लिए पूरी फैमिली के साथ एक विकेंड पर गया यही पर नोला का उसे कॉल आता है वो बहुत ही डिस्टाव थी वो चाती थी क्रिस अभी क्या भी उसी मिले य उसे उसकी जरूरत है क्रिस फिर अगली दिन उसे मिल लेता है यह केरफूल नहीं थे इसी वज़े से वो प्रेग्नन्ट हुई नोला ने उसे समझाया कि हमारे लिए और एक चांस है तुम क्लोई को डिवास दे दो और हम दोनों हमारी निव लाइफ स्टार्ट करेंगे इस उसनों से गले लगा लिया अपने एक सीन में क्रिस अपने एक फ्रेंड के साथ बात कर रहा था जो भी उसके लाइफ में चल रहा है इस सब कुछ उसनों से बता दिया वो कहता है नोला के साथ उसकी जो भी मैरेज है इसे वो इस तरीके से छोड़ नहीं सकता उसके बड़ा जौब है उसके जौब पर उसे बड़ा सा प्रमोशन मिला है Standard of Living उसका बहुत ज़ादा बढ़ चुका है इस सारी चीज़े और छोड़ नहीं सकता एक तरफ नोला है जिस वो बहुत एट्रेक्टेट है अब क्रीस ने नोला को अवाइड करने के लिए का कि एक मन के लिए हम सारी फैमिली वैकेशन पर जा रहे है हम जब वापस आएंगे तो मैं क्लोई को सब कुछ चीज़े बता दूँगा पर अल्रेडी वैकेशन कैंसल हो चुका था एक दिन जब क्लोई के फादर इने मिलने के लिए आये हुए थे तो क्रिस को एक बड़ा सा प्रोमोशन दे दिया जाता है नोला ने क्रिस को कॉल करने का बहुत ट्राय किया पर वो इग्नोर कर रहा था एक दिन वो चेक करने के लिए क्रिस के आफिस के बाहर आके क्रीज को बाहर आता देख वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाती है इन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई क्रीज कहता है कि हम जल्दी आ गए थे आज मैं तुम्हें कॉल करनी वाला था नोला कहती है अगर तुम तुम्हारी वाइब से बात नहीं कर सकते तुम मैं ही उसे सब कुछ बता दूँगी अब क्रीज बहुती बड़े ट्रबल में था राद में भी उसे नीन नहीं आती उसके फादर इनला हमेशा हंटिंग करते तो बहुत सारी गन उनके पास पड़ी हुई थी एक दिन क्रीज जाकर ये गन चोरी कर लेता है राद में जब क्लोई और क्रीज एक साथ थे तो क्लोई की एक सीज क्रीज के बैग में थी उसने बैग खोली पर क्रीज जल्दी से उससे बैग ले लेता है उसमें गन थी तो गहता है कल हम दोनों एक प्लेट देखने के लिए चलते है Chloe फिर excited हो की अगली दिन Chris ने नोला को call लगा कहा कि मैंने Chloe को सब कुछ बात बता दी है शाम 7 बजे तुम्हारे घर पर हम मिलते है अगली दिन फिर Chris एक घंटे पहले नोला के घर पर पहुझ गया नोला की ने बर एक ओल्ड उमन उसका टोरो नौक करता है उसने का क्या हमारी केबल चल नहीं रही मैं देखना चाहता हूँ क्या आपकी चल रही है घर में आने के बाद Chris ने गन को रेडी किया इस ओल्ड लेडी को मार डालता है घर की सारी चीजे तहस्नेश करती इस ओल्ड उमन की उच्वेलरी उसने ले ली ताकि पुलिस को लगे कि कोई यहाँ चोरी करने के लिए आया हुआ था उसने ओल्ड उमन को मार डाला Chris घर में ही था तब ही ओल्ड उमन से मिलने के लिए एक आदमी आता है Chris डोर नहीं खोलता वो थोड़ी दिर में वहाँ से ओचला गया साथ बजने पर नोला घर पर आई वो लिफ्ट से उतरी तब ही Chris उसे शूट कर देता है वो बहुत दी डर गया था पर वैसे ही Chloe के साथ प्ले दिखने के लिए आ गया क्राइम से इनवर पुलिस बोचे उन्हें लगा कि रॉबरी थी अगली दिन निउस्पेपर में Chloe को इसके बार में पता जलता है सारी फैमिली को नोला के लिए बहुत बुरा लगा था Chris विर एक दिन अपने फादर इनलो की घर पर जाकर उनकी गन फिर से रख कर आता है अचानक से उसके ऑफिस में पुलिस का कॉल आया था उसे बात करना जाते थे Chris के पास ओल्ड उमन की जो भी सब जोलरी थी उसने सारी नदी में फेक दी पर हम देख सकते हैं कि उसकी रिंग ये शोर भरी गिरी गई Chris पुलिस से मिलने के लिए आया पुलिस उसे बुछते हैं तुमारे और नोला के विश में क्या रिलेशन्शिप थी Chris कहता है वो मेरी ब्रदर इनलो की फियांसे थी हम दोनों में कुछ भी नहीं था पुलिस ने फिर नोला की डायरी निकाली उन्हें नोला और क्रिस के बारे में सब कुछ पता था क्रिस डर गया वो कहता है हम दोनों में अफेर था पर आपको मैं डायरेक लिए बात नहीं बता सकता मैं मेरी वायट से बहुत प्यार करता हूँ वो सिर्फ एक मेरी गलती थी पर इसका मतलब यह नहीं कि मैंने नोला का मर्डर किया है अगर आप इसकी इन्वेस्टेशन करना चाहते हो प्लीस बहुत ही डिस्कृट कीजेगा आपके इस डाउट की वज़े से मेरी पूरी जिंदगी खराब हो सकती है प्लीस इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए क्रीस के जाने के बाद पूलीस ने इसके बारे में डिसकस किया एक को लगता है कि शायद क्रीस गिल्टी है पर दूसरे को लगता है कि ड्रग्स के रिलेटर क्राइम था रात में Chris को नोला उसके सामने दिख रही थी नोला कहती है मेरे साथ ये सब करकर तुम जी कैसे सकते हो Chris ने कहा कि अगर मैं गिल्ड के साथ जी हूँ तो जी नहीं पाऊंगा मुझे लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा तब भी Chris को वो ओल लेड़ी भी उसके सामने दिखने लग गई थी वो कहती है कि मेरी क्या गल्दी थी तुमने मुझे क्यू मारा Chris कहता है मेरे गोल तक पहुशने के लिए तुम सिर्फ एक कोलैटरल डैमेज थी उस ओल लेड़ी ने Chris से कहा इसमें तुम्हारा बेटा भी था तुमने अपने चाइल्ड को भी मार डाला Chris को बहुत बुरा लगता है एक डिटेक्टिव ने सारी केस को फिगर आउट कर लिया था उसे लगता है कि 100% Chris ने ही क्राइम किया है दूसरा डिटेक्टिव से कहता है कि उस ओल्ड लेडी की रिंग एक ड्रग एडिट के पास हमें मिली उसे हमने अरेश्ट कर लिया है Chris ने कुछ भी नहीं किया था हमने प्रिवेसली देखा Chris ने जब ओल्ड उमन की सारी जिवलेरी फेकी तो उसनी रिंग शोर पर गिर कही थी यही रिंग एक ड्रग एडिक ने उठा लिए वो ही इस केस में फ्रेम हो चुका था Chris बाल-बाल बच जाता है मुवी के फर्स में उसने हमसे कहा था लाइफ में चांस बहुत ही जादा इंपॉर्टन है अगर यह चांस नहीं होता तो आज वो बच नहीं पाता उसने जो भी किया वो बहुत ही गलत किया पर इस गिल्ड के साथ उसे पूरी लाइफ में जीना पड़ेगा इसे के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको ए वीडियो अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहता है तो ब्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बिल नुटिवेशन आइकोन दावन में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवीज के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका कहल रखिया